Hello friends, welcome to our YouTube channel my school. हमने अपने प्रीवियस वीडियो में एक्सरसाइज टू पॉइंट टू के कुछ क्वेश्चंस सॉल्व किए थे। आज हम नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या दिया है, the age of Rahul and Haroon are in the ratio of five ratio seven. Four years later the sum of their ages will be fifty six year. What are the present age? So देखिए यहाँ पर हमें क्या दिया है, हमें दिया है रेशो। तो क्या होगा, ratio of their ages equals to five ratio seven. Present age क्या हो जाएगी, जब रेशो दिया है हमें प्रेजेंट एज का, तो एज हो जाएगी five x ratio seven x. ये हो गई उनकी एज। अब क्या दिया है, four years later the sum of their age will be fifty six. अब चार साल बाद दोनों की उम्र बढ़ेगी। So five x plus four, Rahul की एज हो जाएगी five x plus four plus Haroon की एज हो जाएगी सेवन एक्स प्लस फोर। इनका सम क्या दिया है, सम होगा फिफ्टी सिक्स। तो हमें दोनों की अलग अलग प्रेजेंट एज निकालनी है। So seven x and five x sum हो जाएंगे, क्या हो जाएगा twelve x plus eight equals to fifty six. ये बन गई हमारी इक्वेशन। अब ट्वेल्व एक्स के साथ एट प्लस में है तो राइट साइड जाकर माइनस हो जाएगा, क्या बचेगा फोर्टी एट। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी फोर्टी एट, ट्वेल्व मल्टीप्लाई में x के साथ तो राइट साइड में डिवाइड में जाएगा, तो क्या आ जाएगी x की वैल्यू, x की वैल्यू आ गई फोर। सो अब अगर हम दोनों की प्रेजेंट एज निकालें तो क्या हो जाएगी, present age of Rahul will be five x, that means five into x की वैल्यू क्या निकाली थी हमने फोर, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी ईयर्स। और present age of Haroon is seven x, seven into x की वैल्यू अगेन फोर, सो ये आ जाएगा ट्वेंटी एट ईयर्स। तो दोनों की एज आ गई हमारी twenty and twenty eight year. I hope आपको क्लियर हुआ होगा। सो, चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Next question, question number ten. So सबसे पहले पढ़ते हैं क्वेश्चन कि क्वेश्चन में दिया क्या है। देखिए क्वेश्चन में हमें दिया है the number of boys and girls in a class are in the ratio seven ratio five. Class में बॉयज एंड गर्ल्स का रेशियो सेवन रेशियो फाइव है। The number of boys is eight more than the number of girls. What is the Total class strength. लड़कों की संख्या जो है वो लड़कियों से आठ ज़्यादा है, तो टोटल क्लास में कितने बच्चे हैं ये पूछ रहा है। सो, देखिए यहाँ पर हमें रेशो दे दिया है बॉयज़ और गर्ल्स का एक क्लास में, जो कि है seven ratio five. So ratio क्या हो जाएगा, seven x ratio five x, यही रेशो हो जाएगा। अब इसने बोला है जो बॉयज़ हैं वो गर्ल्स से आठ ज़्यादा हैं, मतलब अगर एक लड़की है तो नौ लड़के हैं, आठ ज़्यादा है। ये सिर्फ एग्जाम्पल था, अब हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलेंगे। इसने दिया है the number of boys is eight more than the number of girls. So यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम ये हो गए हमारे टोटल बच्चे क्लास के। सो, ये एक समझने वाली बात है कि यहाँ पर लड़कों की संख्या ज़्यादा दी है एज पर क्वेश्चन, तो ये रेशो भी किस हिसाब से होगा, ये रेशो होगा बॉयज़ वर्सेस गर्ल्स, मतलब इतने बॉयज़ हैं और इतनी गर्ल्स हैं। तो इनका रेशो क्या दिया है, बॉयज़ जो है वो गर्ल्स से आठ ज़्यादा हैं, मतलब अगर हमें इन दोनों नंबर्स को इक्वल करना है तो क्या करना होगा, हमें करना होगा कि गर्ल्स में आठ अगर हम ऐड कर दें तो बॉयज़ और गर्ल्स दोनों बराबर हो जाएंगे। तो इक्वेशन क्या होती है, जिसमें इक्वल का साइन होता है, तो इक्वेशन बनाने के लिए हमें ऐसा करना पड़ेगा। तो क्या बनेगी हमारी इक्वेशन, हमारी इक्वेशन बन जाएगी seven x boys equal to girls. कब होगा, जब गर्ल्स में आठ ऐड हो जाएगा। तो क्या आ गई इक्वेशन, सेवन एक्स। अब जो फाइव एक्स है राइट साइड में माइनस प्लस है तो इधर आकर माइनस हो जाएगा, इक्वल्स टू एट। तो क्या आ गई value, two x equals to eight. X की वैल्यू क्या आई, एक्स की वैल्यू आई फोर। अब फोर तो आ गया हमारा एक्स का वैल्यू। अब हमें क्या करना है, एक्स की वैल्यू से नंबर ऑफ बॉयज़ और नंबर ऑफ गर्ल्स निकालने हैं, क्योंकि जो एक्स हमने माना था वो सिर्फ हमने क्या माना था, एक वेरिएबल लिया था जिससे कि हम बॉयज़ और गर्ल्स की वैल्यू निकाल सकें। तो हम उनकी टोटल वैल्यू अब कैलकुलेट करेंगे जब हम अलग अलग उनकी वैल्यू निकाल लेंगे। सो बॉयज़ की वैल्यू कितनी हो जाएगी, number of boys equals to seven x है, तो क्या हो जाएगी, seven into four equals to twenty eight. Number of girls क्या हो जाएगा, ये है five x, so five into four twenty. So total number of student कितना हो गया, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी एट, मतलब फोर्टी एट जो है हमारे टोटल स्टूडेंट हैं इन अ क्लास। यही हमारा आंसर होगा। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। सो, चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Next question number eleven. Question number eleven में क्या दिया है, हमें दिया है Baichung's father is twenty-six years younger than Baichung's grandfather and twenty-nine years older than Baichung. The sum of the ages of all the three is one thirty-five. What is the age of each one of them? देखिए यहाँ पर हमें फादर की एज दी है, ग्रैंडफादर की एज दी है और जिसके ग्रैंडफादर की एज दी है उसकी भी एज दी है। सो, उन तीनों की एज का हमें सम भी दिया है, उसके बेस पर हमें इक्वेशन बनानी। क्वेश्चन नंबर इलेवन के अकॉर्डिंग बायचुंग्स की एज से छब्बीस साल ज़्यादा उसके फादर की एज है और उनतीस इयर्स ज़्यादा उसके फादर से उसके ग्रैंडफादर की एज है। तो तीनों की एज निकालनी है। सो, सबसे पहले इसने रेफरेंस दिया है बायचुंग्स की एज का। सो, वो क्या है, let Baichung's age is x years, हमने उसी की एज मान ली। सो, फादर की एज क्या हो जाएगी, कितने साल बड़े हैं उसके फादर उससे, उसके फादर हैं उससे ट्वेंटी नाइन इयर्स ओल्ड, क्योंकि क्वेश्चन में दिया है बायचुंग्स के फादर हैं वो उसके ग्रैंडफादर से छब्बीस साल छोटे हैं और बायचुंग्स जो है वो अपने फादर से ट्वेंटी नाइन इयर्स छोटा है। सो, उसके हिसाब से अब हम एज कैलकुलेट करेंगे। सो, फादर की एज क्या हो जाएगी, एक्स प्लस ट्वेंटी नाइन, ये तो हो गई फादर की एज ईयर्स। ग्रैंडफादर की एज क्या हो जाएगी, ग्रैंडफादर की एज हो जाएगी फादर की एज से ट्वेंटी सिक्स ज़्यादा, मतलब उसके ग्रैंडफादर जो हैं उसके फादर से ट्वेंटी सिक्स ईयर ओल्ड हैं, मतलब एक्स प्लस फिफ्टी फाइव, ये हो गई ग्रैंडफादर की एज। अब क्या दिया है हमें, दिया है तीनों की एज का सम, मतलब x plus x plus twenty nine plus x plus fifty five, ये क्या दिया है वन थर्टी फाइव। तो ये क्या बन गई हमारी इक्वेशन। अब हम इसको से सॉल्व करेंगे। So x plus x plus x, three x plus twenty nine plus fifty five क्या आ जाएगा, eighty four equals to one thirty five. अब ये बन गई हमारी सिंपली एक equation. So eighty four plus में है, राइट साइड जाकर माइनस में हो जाएगा। So three x equals to क्या आ गया, फिफ्टी वन। तो x की वैल्यू क्या आ गई, सेवनटीन। तो बायचुंग्स की एज तो हमारी आ गई सेवनटीन। अब फादर की एज क्या हो जाएगी, बायचुंग्स से ट्वेंटी नाइन ईयर्स ओल्ड थे उसके father, so seventeen plus twenty nine, तो क्या आ गई फादर की एज, फादर की एज आ गई फोर्टी सिक्स ईयर्स। अब ग्रैंडफादर की एज क्या हो जाएगी, ग्रैंडफादर की एज थी फादर की एज से कितना, थर्टी सिक्स ज़्यादा, या फिर सीधा सा हमने क्या निकाला था, x plus fifty five. So x की value seventeen plus fifty five, ये क्या आ गया? ये आ गया सेवेंटी टू ईयर्स। मतलब बाईचुंग्स की एज सत्रह साल है, फादर की फोर्टी सिक्स ईयर्स है और ग्रैंडफादर की सेवेंटी टू ईयर्स है। सो यही हमारा आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या दिया है? Fifteen years from now Ravi's age will be four time his present age. What is the Ravi's present age? हमें रवि की एज पूछी है, प्रेजेंट एज पूछी है और हमें दिया है कि पंद्रह साल बाद रवि की एज जो है वो उसकी प्रेजेंट एज की चार गुनी हो जाएगी। तो हमें क्या करना है? Let Ravi's present age, present age ही मान लेते हैं रवि की, वो हो गई एक्स ईयर्स। अब इसने पंद्रह साल बाद फिफ्टीन ईयर्स लेटर रवि की एज क्या हो जाएगी? Ravi's age will be x plus fifteen years. और क्या दिया है क्वेश्चन में कि पंद्रह साल बाद रवि की एज उसकी प्रेजेंट एज की चार गुनी हो जाएगी और प्रेजेंट एज हमने क्या मानी? एक्स, इसका चार गुना फोर एक्स, तो क्या बन जाएगी equation? X plus fifteen equals to four x. So इसको सॉल्व करने के लिए x को राइट हैंड साइड ले जाएंगे, four x minus x, so fifteen equals to three x, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी? फाइव। रवि की प्रेजेंट एज क्या है? फाइव ईयर्स। रवि की प्रेजेंट एज है पाँच साल। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। सो, मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो so please like, share and subscribe our YouTube channel. Thank you.